येस हेलो हम फर्स्ट पार्ट में हम कर चुके थे उसने देखा बिखारी में बिखारी ने कि दूर से रत उसको नजर आ रहा है और उस रत में ये कौन राजा बैठा हुआ है राजा का राजा कौन है ये उसको ऐसा लगा कि एवल जो उसके जो बुरे दिन थे वो अब क्या हो गए है खतम हो गए है and I stood waiting for arms to be given unasked and for wealth scattered on all sides in the dust और उसको क्या लगा कि जो उसके पुराने दिन जो एवल जेज हैं वो खतम हो गए है and I stood waiting और जो मैं यहां खड़ा होके किसका वेट कर रहा हूँ arms means का होता है भिक्षा जैसे वो यहां भिक्षा के लिए खड़ा हुआ था to be given unasked and for wealth scattered scattered means होता है भिक्षा और उसे लगा कि जैसे मानो अब बीना मांगे ही उसे क्या मिल जाएगी बहुत सारे पैसे मिल जाएंगे और जो इदर उदर बिख्रेवे होंगे dust में all sides in the dust उसे क्या लगा कि अब तो राजरा आ गया और मुझे बहुत सारी जो है भिक्षा के रूप में क्या देगा बहुत सारे पैसे देगा और जो है मेरे फिर बुरे दिन खतम हो जाएंगे और मेरे आसपास जो है पैसे ही पैसे scattered means बिख्रेवे होंगे हा न उसको ऐसा लगा he thought he thought so in this poem आपने मतलब की stanza में पूरी stanza में क्या देखा God is referred to as the king of all kings क्यों मतलब की हाँ पे referred क्या हुआ है God kings all of all kings इसलिए because because he is only one who can convert the poor into rich and rich into the poor और यहां पे God को refers क्या हुआ है क्योंकि एक वही है जो convert कर सकता है गरीब को अमीर में और अमीर को गरीब में हा ना so here first enzum में आपने देखा this king of all kings now जैसे कि इस पैरा में हमें एक points और देखने को मिल रहा है कि जो है जो बेगर जो है यहां पे chariot हाना chariot यहां पे क्यों बोल गया the beggar becomes hopeful उसे क्यों आशा थी उससे राजा से because he thought that the king of all kings will give him arms and his evil days will be over उसे लगा कि जो राजाओं के राजा उसे कुछ ना कुछ देंगे और जो है उसके बुरे दिन खत्म हो जाएंगे evil days will be over so yes now see the second see the second yes the chariot stopped when I stood the glance fell on me and though and though came his down with a smile here the chariot stopped where I stood मतलब कि जहां पे वो भिखारी खड़ा हुआ था वहां पे जो रद है आके रुख गया the glance fell on me glance means here क्या होता है द्रेश्टी उसने जो है मेरे उपर मतलब कि भिखारी को देखा the glance fell on me and though chemist down with a smile and फिर क्या हुआ उस भिखा उसने उसके राजा जो थे रत के उपर उसके पास आया उसके chemist down with a smile और उसके smile से उसकी तरफ देखा I felt that the luck of my life had come at last अब मुझे लगा कि जैसा जो मेरे लख है जो life को जो लख है जो वो क्या हो गया है सबसे last position पर आ गया है मतलब कि means to say अब वो भिखारी नहीं बनेगा जैसे अमीर हो जाएगा जैसे राजा उसको कुछ ना कुछ भिखा भिख्षा में देंगे ओकी then of a sudden though didst hold out their right hand and say what has to though to give to me okay now यहाँ पे पलड़ जाता है देखिए यहाँ पे जो राजा के king king of all kings जो राजा यहाँ पे रत पे आयवा था वो अब क्या करा उसने उस भिखारी से क्या कहा if you want to see all my parts of video अगर आप मेरे दूसरे parts भी देखना चाहते इस वीडियो के तो subscribe my channel मेरे चैनल को subscribe कीजिए okay and you will get then all the parts of this summary in Hindi और also in English आपको मैं अच्छे से question answer भी आपको मैं बताऊंगे इसके और summary भी आपको मीलेगे so subscribe my channel ठीक है okay I will tell you in details in Hindi और also in English